इस मूवी के स्टार्टिंग में हमें ब्रिंग नाम की एक लड़की को दिखाते हुए होती है, जो शहर से बाहर अपने घर में अकेली रहा करती थी और हम उसको एक मिनिएचर टाउन बनाता हुआ देख पाते हैं। वह कपड़ों को बनाकर तैयार करती है और उनको बेचने के लिए शहर जाने लगती है। तभी वो अपने लोन के अंदर एक छोटे से सर्कल को देखती है, जिस पर वो ज्यादा ध्यान नहीं देती और उस पर पानी डाल देती है। फिर वो शहर जाती है। असल में वो अपने घर में एक छोटा मोटा गारमेंट्स का काम करके अपना गुजारा कर रही थी। वो रास्ते में एक लड़के को देखती है जिसको वो लाइक किया करती है, लेकिन वो लड़का उसको देखना तक नहीं चाहता। अब ब्रिंग टाउन पहुंचती है। अब यहाँ पर हम ये समझ पाते हैं कि टाउन के अंदर कोई भी उसे पसंद नहीं करता या उसे देखना तक नहीं चाहता, जिस कारण वो खुद भी लोगों से बचती रहती है। फिर वो अपनी माँ की ग्रेव पर थोड़ा सा टाइम स्पेंड करती है और फिर जाने लगती है। उसे अपने बचपन की बेस्ट फ्रेंड नोड के पेरेंट्स दिखाई देते हैं, जिसको देखते ही वो छुप जाती है। उनके जाने के बाद वो अपने घर पर आ जाती है और नोड के नाम पर एक लेटर लिखने लगती है। तभी उसके लिए एक पार्सल आता है, जिसके अंदर उसने अपने मिनिएचर टाउन के लिए स्कूल बिल्डिंग मंगवाई थी और वो धीरे धीरे उस मिनिएचर टाउन को कंप्लीट कर रही थी। खैर वो नोड के नाम पर एक लेटर को पूरा करती है, जिसमें हम पढ़ पाते हैं कि वो उसको बहुत मिस किया करती है और कभी भी खुद को माफ नहीं कर सकती। खैर वो रात को सो जाती है और तभी हम किसी चीज को ऊपर से नीचे आता हुआ फील कर पाते हैं, जो कि उसके घर के अंदर आ जाती है। तभी घर की लाइट अपने आप ही ऑन ऑफ होने लगती है और कुछ डरावनी आवाज आती है, जिस कारण वो जाग जाती है और विंडो से बाहर देखने पर बाहर कूड़ेदान बिखरे पड़े थे। फिर वो नीचे जाने लगती है, लेकिन सीढ़ियों से देखने पर उसे मेन डोर ओपन मिलता है और उसे किसी की चलने की आवाज आने लगती है। देखने पर वो किचन एरिया में किसी को देखती है, जिस कारण वो डर जाती है। फिर वो डर के मारे चुपचाप पीछे के रास्ते से अपने रूम में जाने लगती है, लेकिन फ्लोर से आवाज होते ही वो अननोन पर्सन उसकी तरफ आने लगता है, जिसको देखते ही हम समझ पाते हैं कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि एक ह्यूमनॉइड एलियन है। ब्रिंग डर जाती है और भागकर अपने रूम के बेड के नीचे छुप जाती है। वो एलियन भी उसी रूम के अंदर आ जाता है और यहाँ वहाँ देखता है और विंडो से बाहर चला जाता है। तभी ब्रिंग नीचे आ जाती है, उसको छत से आवाज आती है, मतलब एलियन घर के ऊपर था। वो मेन डोर बंद करती है, लेकिन तभी घर की लाइट अपने आप ही ऑन हो जाती है, जिस कारण टीवी वगैरह अपने आप ही चलने लगता है, जिस कारण बहुत ज्यादा आवाज होती है। वो जैसे तैसे उसको बंद करती है। तभी वो हेल्प के लिए फोन करती है। तभी फोन से एक बहुत तेज आवाज आती है, जिसके साथ वहाँ पर बहुत तेज हलचल शुरू हो जाता है। फ्रिज का दरवाजा खुल जाता है और बंद होने लगता है। तभी वहाँ पर वो एलियन आ जाता है, जिसे देखकर वो छुप जाती है, लेकिन वो एलियन उसको देख ही लेता है, जिससे बचकर वो भागने लगती है। लेकिन दरवाजा टूटकर अंदर गिरने से ब्रिंग के सिर पर चोट लग जाती है। वो जैसे तैसे खिसक कर छुपने की कोशिश करती है। वहीं वो एलियन घर में थोड़ी और तबाही मचाता है जिसमें वो उसका मिनिएचर टाउन भी तोड़ देता है और अपनी पावर से उसे अपने पास खींचने लगता है और उसको हवा में उड़ाता है। इसी बीच वो एक लकड़ी का टुकड़ा उठा लेती है और सीधा उस एलियन के सिर पर दे मारती है, जिसके बाद वो एलियन तड़प तड़प कर मर जाता है। अब ब्रिंग रात भर काफी डरी हुई थी और किसी तरह रात गुजारती है। सुबह होने पर वो खुद को संभालती है और हेल्प के लिए फोन करने लगती है, लेकिन उसमें सिग्नल नहीं था। फिर वो लाइट को चेक करती है पर पूरे घर में लाइट ही नहीं थी, साथ ही बैटरी से चलने वाली चीज भी बंद पड़ चुकी थी। फिर वो घर के मेन डोर को सोफा से कवर करती है और टाउन की तरफ निकल पड़ती है। उसी रास्ते में एक्सीडेंट हुआ पार्सल वाला ट्रक भी मिलता है और वहीं पर वो एक घर को भी देखती है, वो भी तबाह हो चुका था। वो यहाँ पर एक सर्कल को भी नोटिस करती है जैसा उसने अपने लोन में देखा था और तभी हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पर ऐसे ही बहुत सारे सर्कल बने हुए हैं। खैर अब वो शहर आती है, वहाँ सभी लोग उसे अजीब नजरों से देख रहे थे। वो सीधा पुलिस स्टेशन जाती है, वहाँ उसे नोड के पेरेंट्स मिलते हैं जिनसे वो कुछ बात बोलने वाली होती है, लेकिन उससे पहले ही नोड की माँ उस पर थूक कर चली जाती है, जिस कारण वो खुद को डर्टी फील करती है और पुलिस स्टेशन से बाहर आ जाती है और खुद को संभालती है। फिर वो शहर से बाहर जाने वाली बस को देखती है और एक बस में बैठ जाती है और रिलैक्स महसूस करती है। तभी एक आदमी उस पर हमला करने लगता है, जिसके गले में हम रेंगते हुए किसी पैरासाइट को देखते हैं और ऐसे ही एक लेडी भी हमला कर देती है और उन दोनों से बचने के लिए वो बस से भागने लगती है। तभी वो एक घर के पास पहुंचती है। यहाँ पर वो एक ग्रेव के पास पहुंचती है, जिसको देखकर वो बहुत इमोशनल हो जाती है। ये ग्रेव उसकी माँ के नहीं बल्कि उसकी बेस्ट फ्रेंड नोड की थी, यानी वो इस दुनिया में नहीं रही। ब्रिंग उसको याद करके रोने लगती है। खैर अब वो खुद को संभाल कर वहाँ से भागने लगती है। रास्ते में उसको एलियन की आवाज सुनाई दे रही थी और लोगों के चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। एक जगह बहुत सारे लोगों ने आसमान की तरफ अपने हाथ कर देख रहे थे। ये सब लोग उस एलियन के कब्जे में थे। खैर अब वो घर पर आती है और उस मरे हुए एलियन को देखती है जिसके मुंह से कुछ निकल कर बाहर गई थी। वो उसे देखने की कोशिश करती है कि वहाँ से क्या निकला होगा, लेकिन उसको बाहर कुछ नहीं मिलता। वो खुद को संभालती है और घर के अंदर जाकर तैयारी करने लगती है। कैंडल्स ऑन करती है और गर्म पानी करने लगती है। वो घर की खिड़कियों को बंद करके कवर कर देती है और मेन डोर जो टूटा हुआ था उस जगह सोफा और ब्लैंकेट से कवर कर देती है। साथ ही साथ अपने पास एक ब्लेड रख लेती है। अब घर के बाहर एलियन आ चुके थे और उस मरे हुए एलियन की बॉडी को बीम से खींचकर शिप में ले जाते हैं। अब एलियन से बचने के लिए वो बेसमेंट में जाती है, लेकिन वहां पर भी एलियन आ जाता है और उसे ढूंढ भी लेता है, जिसको वो स्टेप करने की कोशिश करती है। वो एलियन अपनी पावर से उसकी ब्लेड को दूर फेंकवा देता है। उसके हाथ में एक फोटो भी थी और ये फोटो बचपन की थी, जहां पर वो और नोड के साथ उस फोटो के अंदर थी। वो एलियन उसको देखने लगता है, जिसका फायदा उठाकर वो वहां से भाग जाती है। इस बार उसको एक छोटा सा एलियन मिलता है, वो उसे देखते ही हमला कर देता है।
जिससे वो बचते हुए किचन में आ जाती है, जहां उस पर गर्म पानी फेंक देती है और उसको घायल करके वहां से बच कर निकल जाती है। वो एलियन खड़ा होकर हमला करने वापस आता है। वो रूम में आकर छिप जाती है। वो एलियन उसके पास आता है, लेकिन तभी वो उसे स्टिक से स्टेप करके और क्लोजर के डोर से पीट पीट कर खत्म कर देती है। फिर वो विंडो से बाहर आती है और स्पेसशिप से बच ही रही थी, लेकिन तभी उसकी नजर एक बहुत बड़े एलियन पर पड़ती है, जिससे वो छुपने लगती है। लेकिन एलियन कंट्रोल आर्मी आती है और उसे पकड़कर ले जाने लगती है। तभी उसे उस बड़े एलियन के पास ले जाया जाता है और वो एलियन अपने हाथों से कुछ साइन बनाकर स्पेसशिप को सिग्नल दे रहा था। ब्रिंग उस आदमी से अपने आप को छुड़वा लेती है। अब तक स्पेसशिप एक बीम फायर करती है जो थी तो ब्रिंग के लिए। तभी वो एलियन आर्मी उसकी चपेट में आ जाता है जो पहले से ही उनके कंट्रोल में था। वो उसको आधे रास्ते से ही नीचे गिरा देता है, जिस कारण वो तड़पने लगता है, शायद वो मर भी गया होगा। अब बड़ा सा एलियन गुस्से में ब्रिंग की तरफ बढ़ने लगता है, जिससे बचकर वो भागने लगती है और थोड़ा बहुत छुपती है, लेकिन किसी भी तरह वो उसको ढूंढ ही लेता है। अब वो उसे पकड़ने ही वाला होता है तो वो कार से निकलकर बाहर भागती है, जिससे वो भी कार से निकलने लगता है, लेकिन वो अपनी साइज की वजह से कार में ही फंस जाता है और कार डैमेज हो जाती है, जिस कारण कार का फ्यूल टैंक टूट जाता है, जिसका फायदा उठाकर ब्रिंग आग लगा देती है, जिससे कि ब्लास्ट हो जाता है और वो एलियन वहीं मारा जाता है। तभी वो स्पेसशिप वाली बेब उसका पीछा करने लगती है, जिससे वो बचने के लिए घर के अंदर एक रूम में छिप जाती है, लेकिन वहीं पर भी एलियन आ जाता है और उस रूम को देखने लगता है। ये ब्रिंग का बचपन का ही रूम था, वहाँ उसकी और मोम की बचपन की तस्वीरें थी। साथ ही यहीं पर बहुत सारे अनसंड लेटर भी थे जो कि उसने नोट को ही लिखे थे। अब ब्रिंग उस एलियन को मारने की कोशिश करती है, लेकिन वो उसको सेंस कर लेता है और उसको रूम से बाहर फेंक देता है। ये एलियन ब्रिंग की लाइफ में काफी ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे थे। अब स्पेसशिप की वे वहाँ आ जाती है और उसको फ्रीज कर देती है, जिसके बाद वो एलियन वहाँ पर आता है और अपना मुंह खोलता है, जिससे वो पैरासाइट बाहर आता है जो कि रियल एलियन है। खैर अब ब्रिंग जागती है तो उसके घर में सब कुछ ठीक था, जिससे वो समझ जाती है कि ये एक बुरा सपना था। जब वो नीचे आती है तो सब कुछ सही सलामत हालात में था, कोई भी एलियन नहीं था, साथ ही साथ कोई टूट फूट भी नहीं हुई थी। मिनिएचर टाउन भी ठीक था। तभी उससे मिलने नोड आ जाती है जो कि अभी भी जिंदा थी, जिसको देखकर ब्रिंग बहुत ज्यादा खुश होती है। अब वो नोड से सॉरी बोलती है। तभी वो अपने मुंह में हाथ डालकर उस पैरासाइट को बाहर निकाल देती है, जो कि असल में उसको ये सब दिखा रहा था। जी हाँ, एलियन का हमला सच था, क्योंकि वो समझ चुकी थी कि नोड काफी साल पहले ही गुजर चुकी थी, को इसी चीज का गिल्ट था। तभी वो उस पैरासाइट को बाहर फेंक देती है, जिस पर स्पेसशिप बीम डालता है। तभी वहाँ पर कोई फिगर अपीयर होने लगती है। ये देख ब्रिंग जंगलों की तरफ भागने लगती है, जहाँ पर उसके पीछे खुद ब्रिंग का ही क्लोन आता है। तो यहाँ पर ये एलियन ह्यूमन को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो उसको ही खत्म करके उसका क्लोन तैयार कर लेते हैं।
जिसके पास उसकी सारी की सारी यादें होती है। तभी ब्रिंग का क्लोन उस पर स्टेप करता है। बाय चांस वो बच जाती है। वो अपने पास से ब्लेड निकाल उसी को ही खत्म कर देती है। अब वो आगे बढ़ रही होती है, तभी स्पेसशिप की बीम उसे कैप्चर करके ऊपर खींच लेती है। अब वो स्पेसशिप के अंदर आ चुकी थी, जहाँ पर ढेर सारे एलियन उसके पास आ जाते हैं और उसको एग्जामिन करने लगते हैं, साथ ही उसकी मेमोरी रीड करते हैं। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि अब सबसे पहली मेमोरी की झलक दिखाई जाती है कि वो अपनी माँ के साथ में थी और वही मिनिएचर टाउन बनाया करती थी, जो कि उनकी हॉबी थी, जिसको ब्रिंग ने आज तक जिंदा रखा था। तभी हमें आगे की मेमोरी को दिखाया जाता है कि एक दिन उसका और नोड के बीच में झगड़ा हो गया था, जो वो बहुत छोटे छोटे थे और नोड ने उसको धरती पर गिरा दिया था, जहां उसने गलती से उसके सिर पर पत्थर मार दिया। नोड टाउन की चीफ की बेटी थी, इसलिए ही उसकी माँ पुलिस स्टेशन में आया जाया करती थी। नोड के खत्म होने के बाद सभी ब्रिंग से दूर हो गए थे और उसको नापसंद करने लगे थे। अब आगे हमें जवान ब्रिंग की मेमोरी को दिखाया जाता है, जो कि नोड के नाम पर लेटर्स लिख रही थी। उसको ये लगता है कि अगर कोई ऊपर चला गया है तो उस तक लेटर पहुंच सकते हैं, जिसके पास बड़ी वाली ब्रिंग आती है और वो यंग ब्रिंग के हाथ पर हाथ रखती है। तभी वो एलियन आपस में कुछ डिस्कस करते हैं। अब उसको वापस जमीन पर भेज दिया जाता है। अब वो काफी खुश थी। मूवी के एंडिंग सीन में हम उसको अपने डेली लाइफ में देखते हैं, जहां पर वो अब काफी खुश रहने लगी थी और अब टाउन के लोग उससे अच्छे से बिहेव करने लगे थे। वो जानती है वो एलियन है, लेकिन उसे कोई भी दिक्कत नहीं, उसको वो दुनिया मिल गई जिसको वो हमेशा से चाहती थी। अगले सीन में वो एक पार्टी के अंदर होती है, जहां पर जिस लड़के को वो पसंद किया करती थी वो उसके साथ में डांस कर रहा था। अब हमें टाउन को दिखाया जाता है जिसके ऊपर बहुत सारा स्पेसशिप होते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर समाप्त होती है। आपको ये मूवी कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जब तक मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।